पाँच राज्यों के चुनावी परिणाम आते ही EVM पर सवाल उठने लगे। बीजेपी को विधानसभा 2023 के चुनाव में मिली जीत से खुद जनता हैरान है। जो लहर जमीन पर नहीं दिखाई दी वो आंकड़ों में कैसे नजर आ रही है? अब इसी पर विपक्ष के नेताओं ने सवाल खड़े कर दिए हैं। Congress के नेताओं के साथ साथ सपा बसपा के नेताओं ने भी सवाल उठाए हैं। फारूक अब्दुल्ला ने तो यहां तक दावा कर दिया कि चुनाव आयोग ने खुद माना है कि EVM हैक हो सकती है, जिसके बाद से ही हंगामा मचा हुआ है। अब इसी कड़ी में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री KamalNath के मीडिया एडवाइजर ने गंभीर आरोप लगा दिए हैं। क्या कहा है उन्होंने, देखिए इस रिपोर्ट में। पाँच राज्यों के चुनावी परिणाम आने के बाद से ही लगातार मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में EVM पर सवाल खड़े हो रहे हैं। Congress प्रत्याशियों की स्क्रूटनी में मध्य प्रदेश में EVM को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है, जिसके बाद KamalNath के मीडिया एडवाइजर ने सीधे EVM पर सवाल खड़ा कर दिया है। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री KamalNath के मीडिया एडवाइजर ने ट्वीट किया और ट्वीट करते हुए लिखा कि इससे पहले कि आप मध्य प्रदेश चुनाव पर किसी प्रायोजित राय की चपेट में आए, ये छह पॉइंट ध्यान से देख लीजिए। ये समीक्षक नहीं, प्रत्याशी और विधायकों की स्क्रूटनी है। नंबर एक, जहाँ Congress पार्टी बड़े अंतर से पराजित हुई है, वहाँ 100 से अधिक EVM मशीनें मतगणना के समय निन्यानबे प्रतिशत तक चार्ज मिली हैं, जबकि मतदान के दौरान 10 घंटे से ज्यादा इसका उपयोग हो चुका था। इसका आशय हुआ कि मतदान की प्रक्रिया के दौरान इन मशीनों का बिल्कुल उपयोग नहीं हुआ, जो कि किसी भी सूरत में संभव नहीं है। इससे इस बात का शक होता है कि या तो EVM बदली गई या उसके साथ छेड़छाड़ की गई है। नंबर दो, प्रत्याशियों ने बताया कि औसतन 100 EVM मशीनें या बीस हजार वोट से छेड़छाड़ का गंभीर मामला दिखाई देता है। नंबर तीन, जब पोस्टल वोट में Congress को प्रचंड बहुमत मिल रहा था तो EVM मशीनों में अचानक से कम हो जाना संदेह पैदा करता है। नंबर चार, इस हेरफेर से भाजपा ने जब ज्यादातर सीटों पर अपनी बढ़त हासिल कर ली तो प्रशासन पर दबाव बनाकर मतगणना के आखिरी पाँच राउंड में कम अंतर से पीछे चल रहे या आगे चल रहे Congress के प्रत्याशियों को हारा हुआ घोषित कर दिया गया। नंबर पाँच, सभी प्रत्याशियों ने कहा कि मध्य प्रदेश की जनता ने KamalNath जी के नेतृत्व पर भरोसा जताया है और प्रत्याशियों को भी KamalNath जी के नेतृत्व पर पूरा भरोसा है। अब असल आवश्यकता इस बात की है कि पूरी तरह से संदिग्ध हो चुकी EVM को चुनाव प्रक्रिया से हटाने के लिए कारगर उपाय किए जाएं। नंबर छह, प्रत्याशियों ने यह भी बताया है कि इस बार उन्हें भाजपा के प्रभाव वाले बूथों पर पहले की तुलना में ज्यादा वोट मिले, जबकि उनके सबसे मजबूत बूथों पर उनके वोट अप्रत्याशित रूप से नीचे आ गए। अब इस ट्वीट के बाद सवाल उठने लगे हैं कि जब इतनी बड़ी गड़बड़ी हुई तो फिर इस पर विपक्षी नेता एकजुट होकर आंदोलन क्यों नहीं करते। EVM मैनिपुलेशन का मतलब है लोकतंत्र का गला घोटना और विपक्ष को लोकतंत्र मजबूत करने के लिए जनता की आवाज उठानी चाहिए। सिर्फ ट्वीट ट्वीट खेलने से काम नहीं चलने वाला, बल्कि जमीन पर लड़ाई लड़नी चाहिए।
चुनाव हारने के बाद EVM पर सवाल खड़ा कर फिर शांत हो जाना, ये कई सालों से चल रहा है। शायद इसीलिए बार बार घटनाएं दोहराई जा रही हैं। सोशल मीडिया पर EVM को लेकर जंग भी छिड़ गई है। वहां तो आम जनता भी EVM पर सवाल खड़ा कर रही है। बताया ये भी जा रहा है कि बीजेपी की बम्पर जीत से खुद बीजेपी के नेता और कार्यकर्ता भी हैरान हैं, भले ही वो इसका दिखावा ना करें। लेकिन जिस तरीके से EVM पर सवाल खड़ा हो रहा है, ये जांच का विषय है। dblive ki report.